जैसे ही मैं Kitchen में पहुँची, मैंने देखा मेरी माँ जौ को कढ़ाई में डाल रही थी। मुझे बहुत तेज़ भूख लगी थी तो मैंने मेरी माँ को बोला कि अरे माँ, भूख लगी है, आप ये क्या कर रही हो? अरे माँ, ये क्या कर दिया आपने, तो साबुत प्याज ही डाल दिया और इस तरीके से आप इसको कूट क्यों रही हो? मुझे भूख लगी है, खाना बनाने की बजाय आप ये क्या चीज़ कर रही हो, कौन सा खाना बना रही हो? तो मेरी माँ बोली कि अरे रुको, मैं अभी बताती हूँ। तो मैंने कहा भला खाने में साबुत प्याज कौन डालता है? तो माँ बोली कि अरे तुम रुको तो सही, तुम अपना बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखते हो। तो मैंने कहा भूख लगी है, फिर अरे ये क्या, आपने तो इसमें साबुत लहसुन भी डाल दिया। साबुत लहसुन भला कौन डालता है? मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है कि अरे माँ आज आप क्या करने वाली हो। तो माँ बोली कि आज वो बहुत ही ख़ास सी रेमेडी लेकर आई है। तो क्या दोस्तों आपने भी कभी इस तरीके से अपने घर पर कोई चीज़ बनाई है? अगर हाँ तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ ही साथ ये ज़रूर कमेंट करना कि आप ये वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका thanks कर सकूं। पिछला thanks जाता है नीतू जी को फरीदाबाद से। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मम्मी ने यहाँ पर तो जो कड़ी पत्ता होता है वो भी डाल दिया। मैंने कहा मम्मी आप तो आज कुछ भी सारा सामान डाल रही हो, मुझे तो ऐसे लग रहा है जैसे आप है ना सारी चीज़ें ख़राब करने पे तुली हुई हो। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि ऐसी चीज़ें ख़राब करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो यहाँ देखते ही देखते मम्मी ने यहाँ पर ऑयल भी डालना शुरू कर दिया। मैंने कहा ये कौन सा ऑयल है? तो माँ ने बोला कि ये तिल का तेल है। तो मैंने कहा कल आपने इसीलिए मंगवाया था कि ताकि आप इसको ख़राब कर सको। तो माँ ने बोला कि अरे बताती हूँ, मैंने आज तक कोई चीज़ ख़राब करी है क्या जो मैं अब जाकर ख़राब करूँगी? मैंने कहा हाँ आपने कभी चीज़ें ख़राब तो नहीं करी है, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इस तरीके से अब भला करने का क्या मतलब है। तो मम्मी ने बताया कि अरे तुम रुको तो सही, तुम्हें सब समझ में आ जाएगा, तुम बहुत ही ज़्यादा बोल रही हो। तो मैंने कहा भूख लगी है, अब खाने को कुछ नहीं मिल रहा तो बोलूँगी। माँ ने बोला कि भूख लगी है तो मैंने तुम्हारे लिए बिरयानी बना के रखी है, साथ के कुकर में देखो। तो मैंने कहा अच्छा आपने बिरयानी भी बना दी? तो माँ बोली हाँ बना दी है, अब तुम थोड़ी देर बिरयानी खाओ, तब तक है ना मुझे इसको अच्छे से पका लेने दो। मैंने कहा इसको क्यों पकाना है? तो माँ बोली कि इसको पकाने से ही तो रेमेडी बनेगी। तो देखते ही देखते यहाँ पर माँ ने कलौंजी भी डाल दी। मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, बस मेरी नज़र तो बिरयानी पे चली गई। फिर मैंने सोचा कि चलो बिरयानी खाते खाते ही देख लेती हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें जा रही है और क्या होगा आज, क्योंकि मैंने कभी नहीं देखा था इस तरीके से जौ को पकाते हुए, प्याज लहसुन को साबुत डालते हुए। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन माँ ने बोला कि इसको बहुत ही अच्छे से पकाना है, लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक पकाना है ताकि इन सारी चीज़ों का जो रस है वो इस ऑयल में आ जाए। मेरी माँ ने जैसे ये बात बोली, मुझे तो सब कुछ समझ में आ गया कि आज क्या होने वाला है। तभी माँ ये कह रही थी कि तुम अपना ध्यान नहीं रखते हो, तो मैंने कहा कि माँ अब तो आप मुझे मत ही बताओ, मुझे सरप्राइज़ देने वाली थी, लेकिन मुझे पता चल गया है कि आज आप क्या बनाने वाली हो। तो क्या दोस्तों आपको अब समझ में आ गया है कि क्या बनने वाला है? तो मुझे तो समझ में आ गया है और देखते ही देखते यहाँ पर टाइम भी अच्छा खासा हो गया है और इसका जो प्याज और सारी चीज़ों का जो कलर है वो भी चेंज होना शुरू हो गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मेरी माँ ने यहाँ पर बहुत ही ख़ास सी रेमेडी बनाई है जो बालों के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आप इस तरीके से अपने बालों का ख्याल करोगे, इस तरीके की रेमेडी अगर आप अपने घर पर अप्लाई करोगे तो हो सकता है कि आपके बाल भी नेचुरल तरीके से काले हों, घने हों, सुंदर हो, क्योंकि ये जो जो है ये बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अगर आपके पास में तिल का तेल नहीं है तो आप सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत ही ख़ास सी रेमेडी है। तो मैंने कहा कि अब क्या करोगी, तो माँ ने देखते ही देखते ये जो लहसुन प्याज के छिलके थे उनको निकाल लिया और बोली कि इनका कोई काम नहीं है, क्योंकि सारा जो रस है वो इस ऑयल में आ गया है और ये बहुत ही असरदार जो ऑयल है वो घर पर ही नेचुरल तरीके से बनकर तैयार हो गया है बिना किसी मेहनत के। तो मैंने बोला कि अभी भी माँ इसमें कुछ करना है क्या, तो माँ बोली कि रुको वो मैं तुम्हें अभी बताती हूँ। तो देखते ही देखते ये जो मोटा मोटा छिलके थे वो सारे निकाल लिए और इसी के साथ में माँ ने मुझसे एक छलनी इसको खाली करने के लिए बोल दिया और एक कटोरी भी ले ली। देखते ही देखते ये सारा जो ऑयल है वो इस कटोरी में डाल लिया। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से काफ़ी लंबे समय तक इस ऑयल को जो है हम स्टोर भी कर कर रख सकते हैं और हफ्ते में दो तीन बार अपने जो बालों की है, जो सर की है वो मसाज कर सकते हैं। तो ये नेचुरल ऑयल अपने बालों पर अप्लाई कीजिए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आप लोगों को आज का ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं चलती हूँ आज के इस वीडियो में इतना ही, और साथ ही साथ ये ज़रूर कमेंट करना कि आप ये वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं ताकि मैं आपका थैंक्स कर सकूँ। Bye bye.